जिस तरह से एक New York से सग्यत सज्जा नाम के साइबर से वाकिफ रहने वाला एक आदमी प्रेस कॉन्फरेंस लेके EVM मशिन के हैकिंग के बारे में बताता है और इसके पहले भी देश के कई चुनाओं में EVM हैकिंग हुई है और वो आदमी जो Electrical Corporation of India में जो भारती सरकार से जुड़ी हुई एक संस्ता है उसमें काम कर चुका है वो आदमी अगर कहता है कि ये ऐसी इस तरह से EVM हैकिंग इसके पहले भी हुई है आज भी होती आ रही है और ये हैकिंग के बारे में कुछ 14 लोगों को जानकारी थी स्वर्गे मुंडे साब की भी और उनमें जिनकी जानकारी थी उनमें से कई लोगों की हत्य हुई है तो ये हमारे लिए सबसे बड़ी धक्कादायक बाप आज हमारे सब के सामने आई है ये सबको चोकाने वाली बात है बहुत दुखद बात है कि अगर इस कदर से कोई मुंडे साब के मुर्टिव से कारण अगर जोड़ा जाता है आज पहले तो कहा गया कि ये एक एक्सिडेंट था CBI की इंक्वाइरी बिठाईगी CBI ने इंक्वाइरी का रिपोर्ट दिया गया कि हाँ ये एक्सिडेंट में उनकी डेथ हो गई है तब थोड़ा सा विश्वास हुआ लोगों को कि ठीक है एक एक एक्सिडेंट में हो सकता है लेकिन आज ऐसी क्या बात होई कि वो निव यॉर्क से प्रेस कांफरेंस लेके उन्डे साब के मृत्यू का कारण भी EVM हैकिंग के बारे में की जानकारी बता रहे हैं और ये मृत्य क्यों उनका एक्सिडेंट नैबल की हत्या है ये इसकी जांच जल्द से जल्द होनी चाहिए या तो वो न्यूव यार्क से बात कर रहा है या तो फिर उसने रौने उसकी जांच करनी चाहिए या तो फिर सुप्रिम कोट के सीनिर मोस जेज के अब्जर्वेशन में इसकी ज करने की जूरत है